नमस्कार, The Civillians परिवार में मैं शेखर पांडे आप सभी भाई बहनों का रोज के तरह आज भी स्वागत करता हूं। उम्मीद के साथ कि अच्छे होंगे, पढ़ाई भी अच्छे तरह सबकी चल रही होगी। यह जो हड़प्पा सभ्यता है या इसके पीछे चाहे स्रोत का टॉपिक हो चाहे फिर पाषाण काल संबंधित टॉपिक हो, आपने देखा होगा, महसूस किया होगा कि हम लोग जिस प्रकार से यह पढ़ाई कर रहे हैं, आमतौर पे वैसे पढ़ाई आज की डेट में लोग नहीं करते हैं, चाहे वो स्टूडेंट के पैमाने पर बात किया जाए या फिर शिक्षकों के स्तर पे बात किया जाए। आमतौर पे जैसे हम लोग पढ़ाई करते हैं गुरुकुल परंपरा वाली, ताकि पूरी की पूरी चीजें हमारी बहुत ही व्यवस्थित तरीके से एक बढ़िया नोट्स के साथ तैयार होती चली जाए और आपकी जो जिम्मेदारी हो कि रोज के रोज जो कुछ आप पढ़ रहे हैं वो प्रॉपर वे में आप तैयार कर सके, याद कर सके। आपकी जो परीक्षा होती है वो बिल्कुल तथ्यात्मक प्रकार की होती है। कुछ चैप्टर्स में ऐसे प्रश्न बनते हैं जहां पे कॉन्सेप्ट की जरूरत होती है, नहीं तो उत्तर प्रदेश की पीसीएस की परीक्षा हो या फिर TGT PGT की परीक्षा हो, एलटी ग्रेड की परीक्षा हो, बिल्कुल तथ्यात्मक प्रश्न ही परीक्षा में पूछे जाते हैं। कई बार ऐसा होता है, कई बार ऐसा होता है कि वो तथ्य इधर उधर न जाने कहां से खोज करके पूछ ले जाते हैं, तो लोगों को लगता है कि परीक्षा के पैटर्न बदल रहे हैं। ऐसा जबकि नहीं होता है। किताबें वही हैं, किताबें वही हैं, स्टूडेंट्स भी वैसे ही होते हैं, पढ़ने वाले या न पढ़ने वाले, और टीचर्स भी वही होते हैं। बावजूद इसके हर बार पेपर होता है, हर बार रिजल्ट भी आता है। होता क्यों है ऐसा? समझने की बात यह है कि ऐसा होता क्यों है, इस वजह से होता है कि पिछली जो हमारी जानकारी रही, बात को समझने का प्रयास करेंगे, जो हमारी कुछ पिछली जानकारी रही है, हम सोचते हैं कि एक बार पढ़ लिया तो पढ़ लिया, that's it. ऐसा नहीं होता है। अपनी जानकारी को प्रत्येक वर्ष जैसे परीक्षा अपडेट होती है ना, वैसे ही अपनी जानकारी को भी लगातार अपडेट करते रहना बहुत जरूरी होता है। सहमत है मेरी बात से? प्रत्येक वर्ष आपको भी अपनी जानकारी को अपडेट करते रहना बहुत जरूरी होता है। लेकिन लोग ये सोचते हैं कि दो साल पहले, चार साल पहले जो कुछ पढ़ा हुआ है इतिहास में, भूगोल में, आदि आदि विषयों में, अगर एक बार हमने पढ़ लिया है तो हमें दोबारा अब उसमें कुछ संशोधन करने की, नए कुछ चीजों को जोड़ने की जरूरत नहीं है। यह गलत परिपाटी होती है। मैं आप सारे लोगों से यह अनुरोध के साथ हमेशा से कहता हूं कि अपने आप को लगातार और ज्यादा डेवलप बनाने का प्रयास करना चाहिए, न सिर्फ भौतिक परिवेश में बल्कि ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में भी लगातार अपडेशन होते रहना चाहिए। कोशिश ये करना है ना कि जो कुछ पहले आप जानते हैं, एक टीचर की भी भूमिका वही होनी चाहिए कि जो कुछ आप पहले से जानते समझते हैं या टीचर भी जो कुछ पहले से जानते समझते हैं, उसमें भी लगातार नई नई बातों का समावेश होना चाहिए। पेपर में जब खोज खोज करके ऐसे कुछ तथ्य पूछ लिए जाते हैं तो वही हाथ पैर फूलने लगते हैं। लेकिन अगर लगातार हम भी अपने स्तर पे प्रयास करते रहें जो पहले जानते थे उसमें और ज्यादा कुछ नई बातों को जोड़ते अगर चले जाएं तो निश्चित रूप से हमारी भी तैयारी वैसी अच्छी होती जाती है। पिछले बैच में जो कुछ लोग जुड़े हुए होंगे, पिछले TGT PGT बैच में या फिर पीसीएस बैच में जो लोग मेरे से जुड़े हुए होंगे, निश्चित रूप से उनको यह महसूस हो रहा होगा, यह जान करके उनको भी हैरानी हो रही होगी कि पहले की तुलना में इस बार कम से कम 20-25% और ज्यादा उनको जानकारी में वृद्धि हो रही है या फिर बढ़ी हुई जानकारी मिल रही है। ये जो हड़प्पा सभ्यता है, कल हमने बात किया हुआ था, बिल्कुल ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे इन सारी बातों को। ये जो हड़प्पा सभ्यता है, कल आपको बताया हुआ था कि यह दक्षिण एशिया की प्रथम नगरीय सभ्यता के तौर पे जानी जाती है। दक्षिण एशिया की प्रथम नगरीय सभ्यता के तौर पे जानी जाती है। और यह जो नगरीय शब्द यहां पे जुड़ा हुआ है, दक्षिण एशिया की प्रथम नगरीय सभ्यता, प्रथम नगरीय सभ्यता के तौर पे जो जानी जाती है, यह जो नगरीय शब्द जुड़ा हुआ है, इसमें एक विद्वान का नाम यहीं पे शामिल हो जाता है, गॉर्डन चाइल्ड का। गॉर्डन चाइल्ड का, जिन्होंने नगरीय क्रांति शब्द से सुशोभित किया। किसको? हड़प्पा सभ्यता के लिए नगरीय क्रांति शब्द का प्रयोग किया। क्रांति का मतलब क्या होता है? क्रांति का मतलब होता है सिस्टम के प्रत्येक अंग में, सिस्टम के व्यवस्था के प्रत्येक अंग में जब आमूलचूल परिवर्तन हो जाता है तो वह शब्द क्रांति होती है। जब कोई व्यवस्था के प्रत्येक अंग में आमूल चूल परिवर्तन हो जाता है, आमूल चूल परिवर्तन कहने का मतलब संपूर्णता में परिवर्तन होता है, व्यवस्था ही बिल्कुल बदल सी जाती है, एक बदली हुई व्यवस्था दिखाई देती है, तो इस बदली हुई व्यवस्था के लिए क्रांति शब्द का प्रयोग किया जाता है। जबकि आपको पहले ही बताया हुआ है कि व्यवस्था के किसी एक अंग में परिवर्तन होता है तो वह क्रांति नहीं होती है, वह आंदोलन के शब्दों से डिनोट किया जा सकता है। नगरीय शब्द का प्रयोग किया जा रहा है तो आपको यह जानकारी दिया हुआ था कि हड़प्पा सभ्यता के ठीक पहले का जो समय काल है तो वह नवपाषाण काल का समय काल है। और नवपाषाण काल या यूं कह लें नवपाषाण काल से ही एक बीज निकलता है हड़प्पा सभ्यता के लिए और एक दूसरी धारा निकलती है ताम्रपाषाण संस्कृति के लिए। तो समझा जा सकता है कि नवपाषाण काल में जब कृषि की शुरुआत हो रही है, कृषि अधिशेष की स्थिति नहीं बन रही है, तो वैसे में वैसे में चूंकि सरप्लस की स्थिति नहीं है, इस वजह से अधिशेष नहीं है, और जब अधिशेष नहीं है तो तमाम सारे लोग अपना पेट भरने के लिए कृषि कार्य में ही संलग्न रहेंगे। जब सरप्लस की स्थिति बनती है तो निश्चित रूप से कृषि क्षेत्र से कुछ लोग निकल करके अन्य दूसरी गतिविधियों में संलग्न होते हैं और वहीं से अर्थव्यवस्था के दूसरे डायमेंशन या दूसरे क्षेत्र की शुरुआत होती है। कृषि के बाद शिल्प कार्य हुआ, औद्योगिक गतिविधियां हुई। जब औद्योगिक गतिविधियां हुई तो निश्चित रूप से व्यापार वाणिज्य की भी शुरुआत होती है। एक चेन होता है व्यवस्था का।
तो हड़प्पा सभ्यता में चूंकि पहली बार कृषि के अतिरिक्त, कृषि कार्य के अतिरिक्त भी अन्य आर्थिक गतिविधियां हो रही हैं, इस वजह से नगरीय शब्द का प्रयोग हो रहा है। और नगरीय शब्द का प्रयोग होने में भी एक प्रमुख तथ्य है कि बहुत सारे कस्बाई प्रकार के नगरीय क्षेत्र देखने को मिलते हैं जहां पे कृषि कार्य नहीं हो रहा है, बल्कि औद्योगिक प्रधान कार्य ही देखने को मिल रहे हैं। क्योंकि पूरी की पूरी व्यवस्था हड़प्पा सभ्यता के काल के दौरान बदली हुई थी। पिछली समय काल की व्यवस्था से नवपाषाणिक काल में जो व्यवस्था थी उस व्यवस्था में बिल्कुल बदलाव, आमूलचूल परिवर्तन था। इस वजह से क्रांति शब्द का भी प्रयोग किया गया। तो हड़प्पा सभ्यता के लिए नगरीय क्रांति शब्द का प्रयोग किया जा रहा है किसके द्वारा? तो गॉर्डन चाइल्ड के द्वारा नगरीय क्रांति शब्द का प्रयोग किया जा रहा है। आपको यह भी बताया हुआ था कि यह जो हड़प्पा सभ्यता है आमतौर पे इसके कुछ अलग-अलग शब्दावलियों का प्रयोग होता है। जैसे सिंधु सभ्यता कहा जाता है, जैसे सिंधु सभ्यता कहा जाता है, जैसे सैंधव सभ्यता कहा जाता है, जैसे इसी के लिए सिंधु घाटी की सभ्यता कहा जाता है, जैसे इसी को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। एक ही सभ्यता के लिए अलग-अलग नामकरण। आमतौर पे संस्कृति और सभ्यता में भी अंतर होता है, संस्कृति और सभ्यता में भी अंतर होता है, पहले ही बताया हुआ है। और यह जो सारे शब्दावलियां हैं, जब भी आप मुख्य परीक्षा में लिखने के लिए बैठते हैं, अगर इन शब्दावलियों का वास्तविक निहितार्थ क्या है, आशय क्या है, अगर आपको स्पष्ट नहीं है तो निश्चित रूप से एग्जामिनर आपको अच्छा नंबर नहीं देगा। क्योंकि कभी भी आपसे उम्मीद की जाती है कि आप किसी भी विषय को बढ़िया तरीके से जानते समझते हैं या नहीं, इस विषय की ही, इस बात की ही परख की जाती है एग्जामिनर्स के द्वारा। तो एक एक शब्दावली का विशेष महत्व है, क्यों देखने का प्रयास करते हैं। ये सिंधु सभ्यता बोला गया क्योंकि शुरुआती दौर में कुछ स्थल सिंधु नदी के किनारे देखने को मिले, सिंधु सभ्यता टॉपिक का नामकरण। कुछ समय के बाद स्थिति ऐसी हुई कि सिंधु की सहायक नदियों के किनारे तमाम सारे स्थल देखने को मिल रहे हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता हुआ। लेकिन समय के साथ जैसे जैसे और सारे नए नए स्थल जानकारी में आ रहे हैं सिंधु घाटी की सभ्यता से जुड़े हुए, सैंधव सभ्यता से जुड़े हुए, तो पुरातत्वविदों की एक आम धारणा यह रहती है कि अगर कोई नई सभ्यता की जानकारी हो रही है तो उस नई सभ्यता से संबंधित जो प्रथम ज्ञात स्थल है उसी प्रथम ज्ञात स्थल के नाम पे संपूर्ण सभ्यता का नामकरण कर दिया जाता है। यह एक आम धारणा प्रचलन में पुरातत्वविदों के बीच। क्योंकि हड़प्पा 1921 में ज्ञात प्रथम स्थल था, इस वजह से हड़प्पा के नाम पे ही पूरी पूरी सभ्यता का नामकरण हड़प्पा सभ्यता कर दिया गया था। अब प्रश्न पूछा भी गया है और यह समझने की भी जरूरत है कि यह जो सिंधु सभ्यता है या सैंधव सभ्यता है, सबसे पहले इस नाम का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो भाई सर्वप्रथम इस नाम का जो प्रयोग किया गया, सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया? तो आपको जानकारी है जॉन मार्शल के द्वारा। किसके? जॉन मार्शल के द्वारा सर्वप्रथम इस शब्दावली का प्रयोग किया गया था। और ये जो हड़प्पा सभ्यता है यह किसी एक व्यक्ति के द्वारा प्रयोग नहीं किया जा रहा है, क्योंकि पुरातत्वविदों की एक आम धारणा के तहत यह शब्दावली प्रयोग की गई है। तो किसने हड़प्पा सभ्यता नाम दिया यह महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि एक पूरा कॉन्फ्रेंस है, मीटिंग हॉल है जहां पे यह फैसला किया जा रहा है। जबकि सिंधु सभ्यता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जॉन मार्शल के द्वारा किया गया, और यह जो जॉन मार्शल के द्वारा किया जा रहा है वह एक किताब बताया, इंडस वैली एंड सिविलाइजेशन एक किताब बताया था जॉन मार्शल के द्वारा लिखी गई, उसमें इन्होंने सिंधु सभ्यता शब्द का प्रयोग किया हुआ है। इसके अलावा आपको बात बताया हुआ था कि यह जो सैंधव सभ्यता है, यह जो सैंधव सभ्यता है बेसिकली कांस्य युगीन सभ्यता के तौर पे इसे जाना जाता है। कांस्य युगीन सभ्यता के तौर पे इसे जाना जाता है। कांस्य युगीन सभ्यता के तौर पे इस वजह से जाना जाता है, क्यों भाई? कांस्य युगीन सभ्यता के तौर पे इस वजह से जाना जाता है क्योंकि पहली बार कांसा धातु का प्रयोग देखने को मिल रहा है। पहली बार कांसा धातु का प्रयोग हो रहा है, पहली बार कांसा धातु का प्रयोग हो रहा है सैंधव सभ्यता वासियों के द्वारा। यह भी आपको बताया हुआ था कि यह जब सर्वप्रथम कांसा धातु का प्रयोग हो रहा है तो कांसा दो चीजों के, दो धातुओं के मिलने से बनती है। कौन सी? जब नौ भाग, नौ भाग तांबा और एक भाग, एक भाग टिन, अर्थात नाइन इस टू वन का रेशियो जब मिलता है तांबा और टिन का, तो यह मिश्रण क्या कहलाता है? यह कांसा कहलाता है। चूंकि, चूंकि तांबा तो इजली हड़प्पा वासियों को मिल जा रहा था, राजस्थान की खेतड़ी नजदीक में ही हड़प्पा वासियों को आसानी से तांबा मिल जा रहा था, लेकिन टिन आसानी से उनको नहीं मिल पा रहा था। टिन अफगानिस्तान से आयात करना पड़ता था और तत्कालीन समय में, तत्कालीन समय में टिन का आयात करना या कुछ अन्य वस्तुओं का दूरस्थ क्षेत्रों से आयात करना आसान नहीं था, परिवहन व्यवस्था कमजोर प्रकार की। इस वजह से पहली बार भले ही कांसा धातु का प्रयोग हो रहा है, कांस्युगीन सभ्यता के तौर पे इसे जाना जाता है, बावजूद कांसा का जो प्रयोग हो रहा है, कांसा का प्रयोग हो रहा है वह सीमित प्रयोग हो रहा है। ऐसा पहली बार हो रहा है लेकिन यह सीमित प्रयोग हो रहा है। तो प्रश्न बनता है भाई कि जो औजार उपकरण हड़प्पा वासियों के द्वारा प्रयोग किए जाते थे वह अधिकांशतः किस चीज के बने जा, बनाए जाते थे? तो आपको यह भी बताया हुआ था कि यह जो औजार है ना, अधिकांशतः, अधिकांशतः किस चीज के हैं? तो अधिकांशतः विभिन्न प्रकार के, विभिन्न प्रकार के, एक ही प्रकार के नहीं, विभिन्न प्रकार के पत्थरों के बने होते थे।
पत्थरों के ही बने होते थे। अर्थात अर्थात कांसा धातु का प्रयोग हो रहा है लेकिन बहुत कम हो रहा है, और जो अधिकांश उपकरण इनके प्राप्त हुए हैं वह विभिन्न प्रकार के पत्थरों के प्राप्त हुए हैं। क्लियर है बात, उम्मीद करता हूं। इसके अलावा यह भी आपको बताया था कि यह जो हड़प्पा सभ्यता है, सैंधव सभ्यता है, आमतौर पे लोग यह समझते हैं कि सैंधव सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता नामकरण है, तो इस सैंधव सभ्यता से जुड़े हुए लगभग जो अभी तक 3000 के आसपास स्थल जानकारी में आ चुके हैं, अभी तक जो लगभग 3000 के आसपास स्थल जानकारी में प्रकाश में आ चुके हैं, वो अधिकांश स्थल सिंधु के किनारे हैं, जो कि गलत है। प्रश्न पूछा भी गया है कि भाई सर्वाधिक संकेंद्रण सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों का सर्वाधिक संकेंद्रण किस नदी घाटी क्षेत्र में देखने को मिलता है? कल भी आपको बताया हुआ था, सरस्वती नदी घाटी क्षेत्र में। कौन से? सरस्वती नदी घाटी क्षेत्र में। यह भी प्रश्न पूछा हुआ है, कभी भी सिंधु नदी नहीं उपयोग करेंगे उत्तर के लिए। सिंधु घाटी सभ्यता के, सॉरी, सरस्वती नदी घाटी क्षेत्र के संदर्भ में जो एक शब्दावली फेमस है वह है घग्गर हाकरा क्षेत्र। अर्थात आमतौर पे यह माना जाता है कि कभी घग्गर हाकरा क्षेत्र में इस नदी का प्रवाह हुआ करता था। इसके अलावा आपको यह भी बताया हुआ था कि यह जो हड़प्पा सभ्यता है, यह जो हड़प्पा सभ्यता है, हड़प्पा सभ्यता समकालीन थी, तो दो प्रमुख सभ्यताएं रहीं, अन्य सभ्यताएं भी रहीं, लेकिन दो प्रमुख जो तत्कालीन सभ्यता रही, या फिर कह ले मिस्र और मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया, इन दो समकालीन सभ्यताएं किसकी रही हैं? हड़प्पा सभ्यता की रही हैं। ये जो मेसोपोटामिया है, इसके बारे में तो अभी विशद हम लोग चर्चा करेंगे आने वाली कक्षाओं में। सर्वाधिक घनिष्ठ, सर्वाधिक घनिष्ठ संबंध हड़प्पा वासियों का किसके साथ था? तो सर्वाधिक घनिष्ठ संबंध मेसोपोटामिया के साथ ही था, जबकि मिस्र के साथ संबंध नहीं था। याद रखेंगे, मिस्र के साथ हड़प्पा वासियों का संबंध नहीं था, मेसोपोटामिया के साथ सर्वाधिक घनिष्ठ संबंध था। यह भी जो सर्वाधिक घनिष्ठ था, यह भी प्रत्यक्ष संबंध नहीं था, यह भी अप्रत्यक्ष संबंध था। कैसा? अप्रत्यक्ष संबंध था। अर्थात सैंधव सभ्यता से लोग निकलते थे, पानी वाले जहाज समुद्र के रास्ते से होकर के बहरीन पहुंचते थे, और बहरीन से होकर के फिर ये लोग कहां पहुंचते थे? मेसोपोटामिया पहुंचते थे। अर्थात यह प्रत्यक्ष संबंध नहीं था, इनडायरेक्टली यह रिलेशनशिप था। उम्मीद करता हूं बात क्लियर होगी। इसके अलावा कुछ और बातें, ये जो सैंधव सभ्यता है, तो सैंधव सभ्यता की जो जानकारी हो रही है वो जानकारी स्पष्ट जानकारी, स्पष्ट जानकारी फर्स्ट टाइम कब हो रही है? तो सैंधव सभ्यता की स्पष्ट जानकारी 1921 में हो रही है। और 1921 में स्पष्ट जानकारी देने वाला व्यक्ति कौन है? तो यह है दयाराम साहनी साहब। कौन? दयाराम साहनी साहब। स्पष्ट जानकारी देने वाले दयाराम साहनी साहब हैं 1921 में। लेकिन ये जो दयाराम साहनी साहब हैं, इन्होंने यह उत्खनन करता थे, उत्खनन करता थे हड़प्पा क्षेत्र के। हड़प्पा सभ्यता कहने का मतलब, मेरी बात को समझने का प्रयास करें, हड़प्पा सभ्यता कहने का मतलब हड़प्पा नहीं है। हड़प्पा सभ्यता से संबंधित लगभग लगभग 3000 स्थल अभी तक जानकारी में आए हैं। हड़प्पा सभ्यता से संबंधित अभी तक लगभग 3000 स्थल जानकारी में आए हैं और उन 3000 स्थलों में से एक स्थल जो कि पहला स्थल ज्ञात था वो था हड़प्पा। तो हड़प्पा एक स्थल है। किसका स्थल है? पूरी पूरी हड़प्पा सभ्यता से संबंधित एक स्थल है। हड़प्पा सभ्यता का कहने का मतलब लगभग 3000 स्थल और उन 3000 में से एक हड़प्पा भी स्थल है। क्लियर है यह बात भाई? क्यों भाई, क्लियर है? उम्मीद करता हूं बात आसानी से समझ में आ रही होगी। यह जो स्पष्ट जानकारी मिल रही है 1921 में मिल रही है दयाराम साहनी के द्वारा, उत्खनन करता हड़प्पा। लेकिन इसमें एक बात और कि यह जो 1922 का वर्ष था, 1922 में मोहनजोदड़ो की, मोहनजोदड़ो की जानकारी होती है और किसके द्वारा होती है? आर डी बनर्जी अर्थात राखल दास बनर्जी के द्वारा मोहनजोदड़ो का उत्खनन कार्य आरंभ कराया जाता है। लेकिन एक प्रश्न यहां भी बनता है, कई बार पूछा हुआ है, ये ऐसा नहीं था कि ये जो दयाराम साहनी साहब हैं, ये जो दयाराम साहनी साहब हैं या आर डी बनर्जी साहब हैं, ऐसे ही मनमाने चले गए और हड़प्पा और मोहनजोदड़ो का उत्खनन कराना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं था। क्यों ऐसा नहीं था? क्योंकि इनके पीछे भी किसी का हाथ था। लोग समझते नहीं है, कंफ्यूजन की स्थिति बनती है, समझने का प्रयास करें। अगर कभी यह प्रश्न पूछा गया, कंफ्यूजन को दूर करते हैं समझ करके, कभी यह प्रश्न पूछा गया कि हड़प्पा की खुदाई के प्रभारी कौन थे, उत्तर बताएं मुझे। हड़प्पा की खुदाई के प्रभारी कौन थे? आपका उत्तर क्या होगा, मैं देख लूं जरा। हड़प्पा की खुदाई के प्रभारी कौन थे, इसका उत्तर क्या लिखेंगे आप?
हड़प्पा की खुदाई या मोहनजोदड़ो की खुदाई के प्रभारी कौन थे? तो भाई प्रभारी जॉन मार्शल थे। और जॉन मार्शल जो प्रभारी थे, सरकार की ओर से इनको आदेश हुआ था और इन्होंने इन्होंने लगाया दयाराम साहनी को, इन्होंने लगाया आरडी बनर्जी को अलग-अलग जगहों के उत्खनन कार्य में। तो प्रश्न यह बनता है कि किसके निर्देशन में? तो भाई जॉन मार्शल के निर्देशन में, जॉन मार्शल के निर्देशन में दयाराम साहनी ने हड़प्पा का, और दयाराम साहनी के अलावा 1922 में आरडी बनर्जी ने जॉन मार्शल के निर्देशन में, इनके डायरेक्टरशिप में मोहनजोदड़ो का उत्खनन कार्य कराया हुआ था। क्लियर है? अब ये जो जॉन मार्शल साहब है, प्रभारी कैसे हो गए? तो भाई ये जो जॉन मार्शल हैं, तत्कालीन भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के, यह क्या थे? यह महानिदेशक थे। यह क्या थे? महानिदेशक थे, महानिदेशक थे। इस वजह से यह प्रभारी के तौर पे जाने जाते हैं। अब यह जो अचानक से 1921 हम पढ़ लेते हैं, तो क्या यह 1921 अचानक से आ गया, दयाराम साहनी अचानक से आ गए? ऐसा भी बात नहीं था। अचानक से 1921 में हड़प्पा सभ्यता या हड़प्पा स्थल की जानकारी हो गई दयाराम साहनी के द्वारा, ऐसा भी नहीं था, क्योंकि एक इसकी पृष्ठभूमि रही है। इसकी पृष्ठभूमि में आपको कल बताया हुआ था कि इस पृष्ठभूमि की शुरुआत, इस पृष्ठभूमि की शुरुआत, हड़प्पा के पृष्ठभूमि की शुरुआत कहां से होती है भाई? तो हड़प्पा के पृष्ठभूमि की शुरुआत 1826 से होती है, जब चार्ल्स मेसन ने, किसने? चार्ल्स मेसन ने हड़प्पा गांव का दौरा किया था। हड़प्पा पंजाब पाकिस्तान साहिवाल जिला हड़प्पा का दौरा किया हुआ था, और न सिर्फ दौरा किया बल्कि उसका उल्लेख भी किया। 1826 के बाद आपको बताया हुआ था कि तुरंत इसके कुछ समय बाद ही अलेक्जेंडर बर्न्स ने, अलेक्जेंडर बर्न्स ने भी हड़प्पा गांव का दौरा किया। इसके बाद आपको बताया था 1853 का वर्ष, 1853 कौन? कनिंघम साहब। कनिंघम साहब हड़प्पा का दौरा कर रहे हैं, लेकिन एक सामान्य अंग्रेज के तौर पे दौरा कर रहे हैं। 1856 का वर्ष बताया, ब्रंटन बंधु, ब्रंटन बंधु कराची से लाहौर, कराची से लाहौर रेलवे ट्रैक बनाना था और ईंट प्राप्त किया जा रहा है ब्रंटन बंधुओं के द्वारा। आपको बताया था 1856 का जो वर्ष है, 1872 का वर्ष है, जब अध्यक्ष के तौर पे, पुरातात्विक सर्वेक्षण के अध्यक्ष के तौर पे कौन, डायरेक्टर के तौर पे कनिंघम, कनिंघम डायरेक्टर के तौर पे, डायरेक्टर के तौर पे हड़प्पा गांव पहुंचते हैं। समझ नहीं पाया अभी तक कोई भी हड़प्पा का यह जो टीला है, हड़प्पा का यह जो गांव है, उसकी पृष्ठभूमि क्या है, वो है क्या चीज, समझ नहीं पा रहे अभी भी लोग। बात आगे बढ़ती है, बात आगे बढ़ी और 1921 तक बात गई। दयाराम साहनी जाते हैं, दयाराम साहनी जाते हैं, उत्खनन कार्य कुछ करवाते हैं और रहस्य उद्घाटन होता है। और इन्होंने किसको रिपोर्ट किया? इन्होंने रिपोर्ट किया, इन्होंने रिपोर्ट किया किसको? जॉन मार्शल साहब को रिपोर्ट किया। 1922 का वर्ष आता है, आर डी बनर्जी यही काम करते हैं, कहां पे? मोहनजोदड़ो के लिए काम करते हैं। और इन्होंने अपनी रिपोर्ट किसको दिया? इन्होंने अपनी रिपोर्ट, इन्होंने अपनी रिपोर्ट दिया जॉन मार्शल साहब को। जॉन मार्शल साहब आराम से, जॉन मार्शल साहब आराम से दिल्ली में इस समय चेयर पे बैठे हुए, कान पे जूं रेंग नहीं रहा है अभी भी। इनके कान पे जूं रेंगा 1924 में जाकर के, 1924 में जाकर के जॉन मार्शल के कान में जूं रेंगा। बात 2-3 वर्ष बाद की है। 1921 दयाराम साहनी, 1922 आर डी बनर्जी, मोहनजोदड़ो। 2 वर्ष बाद इनके कान पे जूं रेंगा। कैसे? पहली बार इनको लगा कि नहीं यार, ये तो कुछ पुरानी, बहुत पुरानी चीज है, अंग्रेजी शासन को बहुत कुछ फायदा हो सकता है, कुछ हमें हाथ में मिलने वाला है। कुछ ऐसा जब इनको महसूस हुआ तो इन्होंने 1924 में पहली बार विश्व समुदाय के समक्ष, अंतर्राष्ट्रीय जगत के समकक्ष, विश्व समुदाय के सामने पहली बार, याद करना है यह भी प्रश्न कभी ना कभी पूछ लिया जाएगा। क्या प्रश्न पूछा जाएगा? जॉन मार्शल ने अंतर्राष्ट्रीय जगत को 1924 में पहली बार हड़प्पा सभ्यता के विषय में कुछ जानकारी दिया, हड़प्पा सभ्यता की जानकारी दिया। कब? 1924 में। और इन्होंने एक लेख लिखा, इन्होंने एक लेख लिखा जॉन मार्शल ने 1924 में the illustrated, illustrated London Times में, लंदन टाइम्स में एक लेख छपवाया। यह लेख याद करना है, कभी भी प्रश्न बनेगा। इलस्ट्रेटेड लंदन टाइम्स में एक लेख लिखवाया और उस लेख में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय जगत को जानकारी मिली हड़प्पा के खंडहरों की। एक अज्ञात सभ्यता के विषय में अंतर्राष्ट्रीय जगत को पहली बार जानकारी 1924 में जॉन मार्शल साहब दे रहे हैं इलस्ट्रेटेड लंदन टाइम्स में। लेकिन अभी भी, अभी भी यह चेयर पे बैठे हुए हैं दिल्ली में, अभी भी हड़प्पा या मोहनजोदड़ो का दौरा नहीं किया है इन्होंने।
जॉन मार्शल साहब चाहे हड़प्पा हो या फिर मोहनजोदड़ो हो, जॉन मार्शल, जॉन मार्शल याद करना है, पहली बार स्वयं, पहली बार स्वयं कब जाते हैं दौरा करने के लिए? 1925 में जाते हैं, 1925 में जाते हैं। याद रहेगा? क्यों भाई, क्लियर है? जॉन मार्शल साहब स्वयं 1925 में पहली बार जाते हैं हड़प्पा या मोहनजोदड़ो, सेम ईयर, उसी वर्ष दोनों जगहों पे जाते हैं। अब ये जो हड़प्पा सभ्यता है, अब कुछ दूसरी बातों को समझते हैं। हड़प्पा सभ्यता है, दूसरी बातें समझते हैं। आमतौर पे इसे तीन भाग में बांट करके समझा जाता है, तीन भाग में बांट करके इसे समझने का प्रयास किया जाता है। कौन-कौन से भाग है वो देखते हैं। एक है प्राक हड़प्पा चरण, इस बात को समझ लेना है, महत्वपूर्ण है, कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है यहां पे। एक है विकसित हड़प्पा चरण और एक है हड़प्पा सभ्यता के पतन का काल या चरण। ये जो प्राक हड़प्पा चरण है ना, प्राक का मतलब ये जो विकसित, जो हम लोग हड़प्पा सभ्यता हड़प्पा सभ्यता दिन भर बोलते हैं, वो हड़प्पा सभ्यता विकसित चरण को दर्शाता है। ये जो हड़प्पा सभ्यता है वह विकसित चरण को दर्शाता है। और कोई भी चीज अचानक से तो विकसित हो नहीं जाती है, धीरे-धीरे उसकी कुछ ना कुछ पृष्ठभूमि होती है। ठीक वैसे ही जैसे 40 वर्ष की उम्र में मैं ऐसा हूं, 40 वर्ष की उम्र में मैं ऐसा हूं, तो क्या ऐसे ही आ गया और ऐसे ही निपट जाऊंगा? ऐसा तो है नहीं। अर्थात इस 40 वर्ष की आयु में भी एक नंबर आयु से लेकर के 39 आयु तक, इस 40 तक की पृष्ठभूमि का निर्माण हुआ है। ठीक वैसे ही, ठीक वैसे ही विकसित चरण की पृष्ठभूमि कहां पर बनती है? तो विकसित चरण की पृष्ठभूमि का निर्माण जो है वह प्राक हड़प्पा चरण में देखने को मिलता है। क्यों भाई, क्लियर है? ये जो विकसित हड़प्पाई चरण है इसकी पृष्ठभूमि प्राक हड़प्पा चरण में देखने को मिलती है। अर्थात यह जो प्राक हड़प्पा चरण है यह हड़प्पा सभ्यता नहीं है। यह जो प्राक हड़प्पा चरण है यह हड़प्पा सभ्यता नहीं है। हड़प्पा सभ्यता क्या है? यह विकसित चरण ही हड़प्पा सभ्यता है।
यह विकसित चरण ही हड़प्पा सभ्यता है, याद रखना है। यह जो प्राक हड़प्पा चरण है ना, यह हड़प्पा सभ्यता या विकसित चरण की पृष्ठभूमि का निर्माण करता है। तो इस बात को भी समझते हैं कि यह जो यह जो प्राक हड़प्पा चरण है ना, तो मोटे तौर पे 3500 से लेकर के 2600 ईसा पूर्व तक का जो समय काल है, लगभग 1000 वर्ष का, यह पृष्ठभूमि का निर्माण करता है। किसके पृष्ठभूमि का निर्माण करता है? विकसित हड़प्पा चरण की पृष्ठभूमि का निर्माण करता है। विकसित हड़प्पा चरण कहने का मतलब क्या है? विकसित हड़प्पा चरण कहने का मतलब है हड़प्पा सभ्यता किस रूप में जानी जाती है? नगरीय सभ्यता के रूप में जानी जाती है। अर्थात नगरीय, नगरीय करण कह लें या फिर नगरीय सभ्यता के रूप में, नगरीकरण कह लें या नगरीय सभ्यता के रूप में जो हड़प्पा का विकसित चरण है, नगरीकरण की जो अवस्था है, नगरीकरण की जो अवस्था है, वह नगरीकरण की अवस्था की पृष्ठभूमि का निर्माण कहां पे हो रहा है? पिछले 1000 वर्ष में 3500 से 2600 ईसा पूर्व के दौरान, जिसे प्राक हड़प्पाई चरण कहा जाता है। और यह जो नगरीकरण की स्थिति है जिसे विकसित चरण कहा जाता है, तो इसका समय कब से कब तक है? तो भाई 2600 ईसा पूर्व से लेकर के लगभग 1900 ईसा पूर्व तक का जो समय काल है वह विकसित चरण का काल कहा जाता है। अर्थात यह जो हड़प्पा सभ्यता है जो प्रथम नगरीकरण की अवस्था को दर्शाता है, तो एक प्रश्न और बन सकता है अप्रत्यक्ष रूप से कि प्रथम नगरीकरण किसे कहा जाता है? हड़प्पा सभ्यता के लिए प्रथम नगरीकरण का प्रयोग हुआ है। प्रथम नगरीकरण का, प्रथम नगरीकरण की आयु कितनी थी? प्रथम नगरीकरण की आयु कितने वर्षों की थी? एक अलग प्रकार का प्रश्न बन सकता है। अब लोग समझ नहीं पाएंगे प्रथम नगरीकरण है क्या, उसकी आयु क्या पूछ रहा है। तो भाई प्रथम नगरीकरण की जो आयु है, मोटे तौर पे देखा जाए तो लगभग 600 से लेकर के 700 वर्ष का यह प्रथम नगरीकरण की, अर्थात हड़प्पा सभ्यता के विकसित चरण की यह आयु है। जबकि यह जो पतन का काल है तो भाई 1900 ईसा पूर्व से लेकर के 1750 ईसा पूर्व तक का जो समय काल है वह मोटे तौर पे हड़प्पा सभ्यता की पतन अवस्था को दर्शाता है। हड़प्पा सभ्यता के पतन अवस्था को यह काल दर्शाता है। हड़प्पा सभ्यता डिक्लाइन कर गई, पतन का मतलब अंत नहीं हुआ। मुख्य परीक्षा में प्रश्न भी पूछा हुआ है इतिहास विषय में, क्या हड़प्पा सभ्यता का अंत अकस्मात था? मुख्य परीक्षा में प्रश्न पूछा हुआ है, क्या हड़प्पा सभ्यता का अंत अकस्मात था?
तो आपको वहां पे यह भी लिखने की जरूरत है, पहले तो यह अंत था ही नहीं और अकस्मात था या नहीं था यह तो बात की बात है। हड़प्पा सभ्यता का पतन हुआ, पतन का मतलब कुछ खास विशेषताएं जो होती हैं वह खत्म हो गई। सारी की सारी बातें जो मूल लक्षण थे वो सारी की सारी बातें खत्म नहीं, कुछ खास गिनी चुनी विशेषताएं समाप्त हो गई। यह होता है पतन। अंत का मतलब डिस्ट्रॉय, पूरी तरह से टोटली डिस्ट्रॉयड, अर्थात कंप्लीट रूप से जो हड़प्पा सभ्यता के लक्षण थे वो पूरे के पूरे खत्म हो गए, तब वह अंत होता। लेकिन हड़प्पा सभ्यता में ऐसा नहीं था। हड़प्पा सभ्यता के जो धार्मिक जीवन की अधिकांश चीजें थीं, विशेष रूप से धार्मिक जीवन की, विशेष रूप से धार्मिक जीवन की, फिर से याद दिला रहा हूं, विशेष रूप से प्रश्न पूछा हुआ है, विशेष रूप से धार्मिक जीवन की जो विशेषताएं थी वर्तमान काल तक देखने को मिलती हैं। कैसे? पशुपति शिव का साक्ष्य वहां पे मिल रहा है, मातृदेवी की पूजा का साक्ष्य वहां पे मिला है, स्वास्तिक के प्रतीक का साक्ष्य वहां पे मिला है, पीपल पूजा, वृक्ष पूजा, नाग पूजा आदि आदि, अंधविश्वास, जादू टोना, हर प्रकार की चीजों का साक्ष्य वहां पे मिल रहा है। और जब हर प्रकार की चीजों का साक्ष्य मिल रहा है हड़प्पा सभ्यता में, और आज भी वो साक्ष्य मिलता है, तो निश्चित रूप से यह स्पष्ट होता है कि वर्तमान के धार्मिक जीवन की तमाम सारी विशेषताएं हड़प्पा काल में ही देखने को मिलती हैं। क्यों भाई, सहमत है मेरी बात से? तो हड़प्पा सभ्यता का अंत अकस्मात था, पहले तो अंत हुआ ही नहीं, क्योंकि उसकी खास विशेषताएं आज तक निरंतर हैं, वर्तमान है। अब अंत हुआ नहीं, पतन हुआ, एक बात, अकस्मात था कि नहीं था, वहां पे दो प्रकार के सिद्धांत हैं, पतन का आकस्मिक सिद्धांत और क्रमिक पतन का सिद्धांत। जब पतन पढ़ेंगे तब देखेंगे। फिलहाल ये जो पतन का काल है, 1900 में लगभग, 1900 ईसा पूर्व में लगभग यह पतन की प्रक्रिया शुरू होती है और 1750 ईसा पूर्व तक आते आते हड़प्पा सभ्यता का पतन हो चुका था। और हड़प्पाई क्षेत्रों को छोड़ करके, हड़प्पाई क्षेत्रों को छोड़ करके वहां के लोग किन्हीं अन्य क्षेत्रों में जाकर के निर्वसित जीवन जीना शुरू कर लिए, अर्थात ट्रांसफर हो गया लोगों का, मानव समुदाय का, हड़प्पाई क्षेत्रों के लोगों का ट्रांसफर हो गया एक स्थान से दूसरे स्थान पे, किन्हीं कारणों की वजह से, किन्हीं कारणों की वजह से। अब अलग-अलग स्थलों में अलग-अलग कारण भी रहे होंगे। फिलहाल ये जो प्राक हड़प्पा चरण है, विकसित हड़प्पा चरण, अर्थात नगरीकरण की जो स्थिति थी, नगरीकरण की जो स्थिति थी, और ये पतन कल, पतन का काल कहने का मतलब नगरीकरण का पतन हो रहा है, नगरीकरण का पतन हो रहा है, यही है इसका मतलब पतन का काल और विकसित अवस्था के मतलब। अब ये जो हड़-, प्राक हड़प्पा चरण है, प्राक हड़प्पा चरण जहां पे पृष्ठभूमि का निर्माण हो रहा है, विकसित चरण के लिए पृष्ठभूमि का निर्माण हो रहा है, तो प्रश्न बनता है कि भाई ये जो प्राक हड़प्पा चरण है, अब ये जो प्राक हड़प्पा चरण है, तो प्राक हड़प्पा चरण से जुड़े हुए, प्राक हड़प्पा चरण से जुड़े हुए कुछ स्थल तो रहे ही होंगे। याद रखना है कौन कौन से प्राक हड़प्पा चरण के स्थल हैं, अर्थात इस समय काल के बीच 3500 से 2600 ईसा पूर्व के दौरान कौन से वो स्थल हैं जो इस समय आबाद थे और बाद में वो विकसित चरण में भी आबाद देखने को मिलते हैं। तो प्राक हड़प्पा चरण से जुड़े हुए तमाम जो सारे स्थल हैं उनमें, उनमें पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान क्षेत्र है, पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान क्षेत्र है वहां पे बहुत सारे स्थल हैं। इसके अलावा जो सिंध क्षेत्र है पाकिस्तान का, वहां पे बहुत सारे स्थल देखने को मिलते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान का पंजाब हो चाहे भारत का पंजाब हो, यहां पे बहुत सारे स्थल प्राक हड़प्पा चरण के देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यह जो राजस्थान का क्षेत्र है, राजस्थान के क्षेत्र में भी प्राक हड़प्पाई चरण के स्थल देखने को मिलते हैं। जो हरियाणा का स्थल है वहां से भी प्राक हड़प्पाई चरण के स्थल देखने को मिलते हैं। जैसे बलूचिस्तान क्षेत्र में आपको पता है मेहरगढ़, क्यों भाई, मेहरगढ़, कुल्ली, नाल, क्षोभ, क्वेटा, अंजीरा, किली गुल मुहम्मद आदि तमाम सारे स्थल हैं जो कि प्राक हड़प्पा चरण से संबंधित हैं। सिंध क्षेत्र में अगर बात करें आमरी, कोट दीजी, ये दो प्रमुख सिंध क्षेत्र में स्थल देखने को मिलते हैं प्राक हड़प्पा चरण से संबंधित। पंजाब में ऐसे मम-, ममोरी और दो तीन नाम हैं ऐसे पंजाब क्षेत्र से संबंधित स्थल हैं प्राक हड़प्पा चरण से। राजस्थान क्षेत्र में सोथी कह लें या फिर कालीबंगा कह लें, यह प्राक हड़प्पा चरण से संबंधित है। इसी प्रकार से हरियाणा में राखी गढ़ी आपने नाम सुना होगा, मिताथल नाम सुना होगा, बालू नाम सुना होगा, ये सारे हरियाणा क्षेत्र से संबंधित स्थल हैं प्राक हड़प्पा चरण से जुड़े हुए। इन स्थलों में कुछ खास बातें हैं, वो हमें जानना है, नोट करना है। ये सीधे सीधे तथ्य हैं और इतने तथ्य हैं, इतने तथ्य हैं, मुझे एग्जैक्टली तुरंत के तुरंत कहा जाए तो ऑप्शंस देख करके तो मैं लगा सकता हूं, लेकिन सारे के सारे अभी ध्यान में नहीं है। ये जो स्थल है प्राक हड़प्पा चरण, अब इन बातों को समझने का प्रयास करेंगे। ये जो प्राक हड़प्पा चरण है इसको कुछ समझने का प्रयास करते हैं। ये जो प्राक हड़प्पा चरण है, देखें, यह नवपाषाण काल है, नवपाषाण संस्कृति है। नवपाषाण संस्कृति, नवपाषाण संस्कृति, फिर नवपाषाण संस्कृति से दो धाराएं निकलती हैं, आपको बताया कौन कौन सी। इसी से जुड़ी हुई ताम्रपाषाणिक संस्कृति भी एक धारा के रूप में निकलती है, और इसी से जुड़ा हुआ विकसित हड़प्पा चरण भी देखने को मिलता है, विकसित हड़प्पा चरण भी देखने को मिलता है, नगरीकरण का काल। और विकसित हड़प्पा चरण के ठीक पहले इसकी पृष्ठभूमि का निर्माण कौन कर रहा है? तो इसकी पृष्ठभूमि का निर्माण प्राक हड़प्पा चरण कर रहा है, प्राक हड़प्पा चरण कर रहा है। अर्थात अर्थात कॉमन सेंस अब क्या कहेगा कि यह जो नवपाषाण संस्कृति है और जो यह विकसित हड़प्पाई चरण है, इन दोनों के बीच, इन दोनों के बीच संक्रमण की अवस्था में कौन है? तो संक्रमण की अवस्था में है प्राक हड़प्पा चरण। याद रहेगा, नवपाषाण संस्कृति और विकसित हड़प्पा चरण के बीच संक्रमण की अवस्था में कौन है जो पृष्ठभूमि का निर्माण कर रहा है? विकसित हड़प्पा चरण से, विकसित हड़प्पा चरण के विकास का आधार का निर्माण कर रहा है प्राक हड़प्पा चरण। तो नवपाषाण संस्कृति और हड़प्पा सभ्यता के बीच, नवपाषाण संस्कृति और हड़प्पा सभ्यता के बीच, विकसित चरण का मतलब हड़प्पा सभ्यता के बीच संक्रमण की स्थिति में कौन है? प्राक हड़प्पा चरण। और प्राक हड़प्पा चरण का भी विकास कहां से हुआ है? तो यह नवपाषाण से ही प्राक हड़प्पा चरण का भी उद्भव हुआ है। नवपाषाण से प्राक हड़प्पा चरण और प्राक हड़प्पा चरण का ही विकास, विकसित रूप विकसित हड़प्पाई चरण या हड़प्पा सभ्यता। आपको यह भी बताया था कि यह जो नवपाषाण संस्कृति है यही आगे चल करके ताम्रपाषाणिक संस्कृति के रूप में भी क्षेत्रीय संस्कृति के रूप में, क्षेत्रीय संस्कृति के रूप में देखने को मिलती है। अर्थात अर्थात ताम्रपाषाणिक संस्कृति और प्राक हड़प्पा चरण में भी रिलेशन है, याद रखना है। ताम्रपाषाणिक संस्कृति, ताम्रपाषाणिक संस्कृति और प्राक हड़प्पा चरण में भी रिलेशन देखने को मिलता है। क्यों रिलेशन देखने को मिलता है? जब मुख्य परीक्षा पढ़ते हैं ना, जब मुख्य परीक्षा पढ़ते हैं तो वहां पे एक प्रश्न बनता है, हड़प्पा सभ्यता का उद्भव कैसे हुआ? हड़प्पा सभ्यता का उद्भव कैसे हुआ, एक प्रश्न बनता है। और हड़प्पा सभ्यता के उद्भव के संबंध में यह बात विभिन्न विद्वानों के द्वारा कही गई है कि हड़प्पा सभ्यता कोई आयातित सभ्यता नहीं थी। कुछ विदेशी विद्वान हैं या कुछ विदेशी विद्वान हैं या कुछ मार्क्सिस्ट विद्वान हैं जो यह कहने का प्रयास करते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का उद्भव देसी पूर्ववर्ती ग्रामीण संस्कृतियों से नहीं हुआ है, बल्कि हड़प्पा सभ्यता के उद्भव में मेसोपोटामिया का हाथ है। मेसोपोटामिया का हाथ कहने का मतलब कि मेसोपोटामियाई क्षेत्र से कुछ लोग हड़प्पाई क्षेत्रों में आते हैं और और धीरे-धीरे समय के साथ एक हड़प्पा सभ्यता जैसी नई सभ्यता का सृजन करते हैं, निर्माण करते हैं। ये कुछ विदेशी विद्वान हैं जो कि ऐसी धारणा रखते हैं। इसको कहा जाता है हड़प्पा सभ्यता के संदर्भ में विदेशी उत्पत्ति का सिद्धांत। इसमें यह मुख्य रूप से बताने का प्रयास किया गया है कि हड़प्पा सभ्यता का उद्भव देसी संस्कृति में नहीं था। हड़प्पा सभ्यता का जो समय काल है उसके पहले उन क्षेत्रों में जो देसी नेटिव लोग रहते थे वो लोग विकसित करके हड़प्पा सभ्यता चरण में नहीं पहुंचे, बल्कि हड़प्पा सभ्यता आयातित सभ्यता है। आयातित कहने का मतलब मेसोपोटामिया की सभ्यता से कुछ लोग घूमते घूमते इन क्षेत्रों में आए और अपने आप को डेवलप करके एक विकसित हड़प्पा चरण का निर्माण करते हैं, जो कि गलत है। गलत क्यों है? इस वजह से गलत है, मान ले मैं मैं कहीं अपना घर छोड़ करके दूसरे घर जाता हूं, मैं मतलब मेसोपोटामिया, मैं अपना घर छोड़ करके कहीं अन्यत्र जाता हूं। अगर अन्यत्र जाऊंगा तो क्या अपने जो पुरानी कल्चर है, जो हमारी पृष्ठभूमि है, क्या उसको छोड़ करके चला जाऊंगा या उसको लेकर के जाऊंगा तो जहां जाऊंगा वहां भी तो मेरा वाला कल्चर दिखाई देगा। ठीक वैसे ही जैसे हंसने वाली बात है, कहावत है कि बिहार के लोग कहीं भी जाते हैं तो निश्चित रूप से अपना वो पन है ना, वो दर्शाई देते हैं। ठीक ऐसी ही बात महाराष्ट्र क्षेत्र में यूपी वालों के लिए भी कही जाती है। कहने का मतलब है कि मानव जो मानव जो है ना, वो अपनी संस्कृति कहीं भी रहे, वो अपनी संस्कृति को छोड़ता नहीं। अगर मेसोपोटामिया से लोग आए होते, मेसोपोटामियाई क्षेत्र से लोग आए होते, तो निश्चित रूप से अपने कल्चर को लाए होते और वो कल्चर हड़प्पा सभ्यता में भी दिखाई देता, अर्थात मेसोपोटामिया के एक उपनिवेश के तौर पे हड़प्पाई क्षेत्र को जाना जाता। लेकिन ऐसा नहीं था, क्योंकि मेसोपोटामिया की कल्चर में जो कुछ तमाम सारे अवशेष प्राप्त हुए हैं, हूबहू वैसे अवशेष सैंधव क्षेत्रों में नहीं प्राप्त हुए हैं। और जब नहीं प्राप्त हुए हैं तो निश्चित रूप से कहा जा सकता है वो कल्चर अलग है और ये कल्चर अलग है। क्यों भाई?
तो हड़प्पा सभ्यता एक स्वतंत्र विकसित सभ्यता रही है और पूरी तरह से देसी सभ्यता के तौर पे इसे जाना जाता है। तो हड़प्पा सभ्यता के उद्भव के संदर्भ में अब जब यह निष्कर्ष निकला कि यह शुद्ध रूप से देसी सभ्यता है, तो देसी सभ्यता कैसे है? क्योंकि यह जो विकसित हड़प्पाई चरण है, ये विकसित हड़प्पाई चरण कैसे आता है? तो भाई यह विकसित हड़प्पाई चरण के दो आधार देखने को मिलते हैं। एक आधार कहां पे, इस चरण के अंतर्गत जो लोग थे, जो लोग थे, कैसे लोग थे, यह लोग कैसे रहे होंगे, कृषक प्रकार के लोग रहे होंगे, ग्रामीण प्रकार के लोग रहे होंगे। यही धीरे धीरे अपने आप को डेवलप करते करते एक नगरीय स्थिति में पहुंचा देते हैं, और जो नगरीय स्थिति में पहुंचाए वही विकसित हड़प्पा चरण है। और यह जो प्राक हड़प्पा चरण है, जो कृषक या ग्रामीण लोग हैं, यह लोग निश्चित रूप से ताम्रपाषाणिक संस्कृति से भी रिलेट हैं, कोरिलेट हैं। इसका मतलब कि विकसित हड़प्पा चरण में या प्राक हड़प्पाई चरण का संबंध ताम्रपाषाणिक संस्कृति से भी है। अमलानंदन घोष हुए, फेयर सर्विस हुए, या फिर रोमिला थापर आदि जैसे विद्वान इस बात को प्रूव किए हुए हैं कि यह जो ताम्रपाषाणिक संस्कृति है, जो क्षेत्रीय ताम्रपाषाणिक संस्कृति है, जैसे कुल्ली, नाल, क्षोभ, क्षोभ, जैसे सोथी, ये जो संस्कृतियां हैं, इन संस्कृतियों का हाथ था कहां पे, हाथ कहां पर था? यह देसी, यह देसी ताम्रपाषाणिक संस्कृतियां हैं। कुल्ली, नाल, क्षोभ, क्वेटा, सोथी संस्कृति, ये देसी संस्कृतियां हैं। और इन देसी संस्कृतियों का विकसित रूप विकसित हड़प्पा चरण में देखने को मिलता है। इसका मतलब हड़प्पा सभ्यता शुद्ध रूप से देसी सभ्यता थी, और हड़प्पा सभ्यता के विकसित चरण अर्थात 2600 से लेकर के 1900 ईसा पूर्व के ठीक पहले, ठीक पहले उन क्षेत्रों में जो लोग, उन क्षेत्रों में जो लोग प्राक हड़प्पाई चरण वाले रहते थे, वही लोग समय के साथ धीरे धीरे डेवलप होकर के एक विकसित नगरीय जीवन से सुशोभित हड़प्पा सभ्यता का निर्माण करते। बात समझ में आई भाई? तो ये सारी बातें रही हैं समझने वाली, कुछ कॉन्सेप्ट छुपे हुए थे वो बताने का प्रयास किया। कल इन सारी बातों को हम लोग नोट करेंगे, कल इन सारी बातों को हम लोग नोट करेंगे और प्राक हड़प्पा चरण तक नोट करके फिर हम लोग विकसित हड़प्पा चरण में कौन-कौन से स्थल हैं, कश्मीर में कौन सा स्थल है, क्या कुछ खास बात है? पंजाब में कौन से विकसित हड़प्पा चरण के स्थल हैं, क्या खास बात है? राजस्थान में, हरियाणा में, उत्तर प्रदेश में या फिर पाकिस्तान क्षेत्र में, उन सारी चीजों को हम लोग नोट करेंगे। वहां पे समझने वाली चीजें नहीं है, तथ्य हैं। कल हम लोग इन सारी चीजों को एक डेढ़ घंटे नोट करेंगे, ठीक है? मिले फिर, ठीक है। कोई और बात होगी फिर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। मिलते हैं फिर, धन्यवाद।